हेलो फ्रेंड, welcome back. यहाँ पर इस वीडियो में बात करने वाले हैं दो एक सौ साठ सी सेगमेंट में आने वाली मोटरसाइकिल के बारे में, जो कि लेटेस्ट मॉडल लॉन्च हुई है। टीवीएस कंपनी की Apache R T R one sixty race edition, वहीं बजाज कंपनी की Pulsar N one sixty dual channel A B S. इसमें से आपको कौन सा लेना चाहिए, क्योंकि दोनों ही एक प्रीमियम सेगमेंट की आती है, फीचर्स ज़्यादा मिल जाता है। तो 160 सीसी में कौन सा आपकी बजट रेंज के अंदर आ जाएगी, माइलेज क्या देती है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो सबसे पहले बेसिक पॉइंट से स्टार्ट करेंगे और अपाचे के जो रेस एडिशन है उसके कंपैरिजन जो U S D fork suspension Pulsar आती है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर रेस एडिशन में केवल आपको एक कलर ऑप्शन देखने को मिलेगा, लेकिन वही अगर आप एन वन सिक्सटी लेते हैं dual channel A B S upside down fork suspension के साथ, यहाँ पे आपको चार अलग अलग कलर ऑप्शन देखने को मिल जाती है। वहीं जो लुक और डिजाइनिंग है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले जो रेस एडिशन के साथ अपाचे आती है देख सकते हैं, फ्रंट से इसका हेडलैम्प, इसकी जो डी आर एल से देख सकते हैं एलईडी के साथ मिल जाती है। और यहाँ पे इंडिकेटर लाइट भी आप देख सकते हैं, फ्रंट में छोटा सा वाइजर दिया गया है और यहाँ पे इंडियन फ्लैग भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो फ्रंट से ओवरऑल लुक देख सकते हैं। फ्रंट जो इसका फेंडर है यहाँ पे आप भी आपको ग्राफिक्स वगैरह देखने को मिल जाएगा। और जो व्हील दी गई है इस रेस एडिशन में देखेंगे तो आपको कलरफुल रेड कलर की व्हील्स भी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पे ओवरऑल साइड से लुक देख सकते हैं। टैंक के ऊपर आपको टीवीएस का लोगो मिल जाएगा। टैंक श्राउड्स पे आपको ग्राफिक्स मिल जाती है। ऊपर वाले हिस्से देखेंगे तो यहाँ पे आपको 1982 लिखा हुआ मिल जाएगा। ग्राफिक्स वगैरह यहाँ पे देख सकते हैं, रेस एडिशन लिखा हुआ है। ई ट्वेंटी की बैजिंग मिल जाती है। और टैंक श्राउड से भी देखेंगे तो यहाँ पे रेस फ्यूल इंजेक्शन का आपको यहाँ पे ग्राफिक्स मिल जाएगा। और यहाँ पे लेग गार्ड मिल जाता है। नीचे टीवीएस रेसिंग जो इंजन कॉल दिया गया वहाँ पे दिया गया है। इंजन यहाँ पे ब्लैक मिल जाता है। साइड में अपाचे की ब्रांडिंग दी गई है। तो ओवरऑल साइड से लुक दे सकते हैं। जो सीट है वो देख सकते हैं, पीछे आपको ग्राफिक्स मिल जाएगा, ग्रैब रेल दिया गया है। और रियर से भी इसकी जो टेलियम डिजाइनिंग दे सकते हैं, नीचे नंबर प्लेट के लिए लाइट भी दी गई है। दूसरे साइड आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको आर टी आर 160 की बैजिंग मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको सारी गार्ड भी देखने को मिल जाता है। पिलियन के लिए फुटरेस्ट आपको एल्यूमिनियम के साथ मिल जाएगा। तो ओवरऑल इस लुक के साथ आपको यहाँ पे अपाचे रेस एडिशन मिल जाती है। तो अगर आपको ये पसंद आती है तो इसके साथ जा सकते हैं। वहीं जो pulsar n160 है इसकी भी डिजाइनिंग आप देख सकते हैं, जहाँ पे आपको फ्रंट में जो सस्पेंशन दिया गया आपको गोल्डन कलर के साथ मिल जाती है। ओवरऑल जो फ्रंट से लुक देख सकते हैं, फ्रंट फेंडर पे भी आपको यहाँ पे ग्राफिक्स वगैरह देखने को मिल जाएगी। और साइड से ओवरऑल यहाँ पे इसकी जो डिजाइनिंग वगैरह देख सकते हैं, ग्राफिक्स इसकी नहीं देख सकते हैं, जो कि एन वन सिक्सटी की टैंक श्राउड के ऊपर आपको ग्राफिक्स मिल जाएगा। pulsar का थ्री डी में यहाँ पे लोगो भी दिया गया है। इसके अलावा टैंक के ऊपर हिस्से से भी यहाँ पे फिनिश देख सकते हैं, जो कि मैट फिनिश आपको ग्लॉसी पेंट स्कीम देखने को मिल जाएगा। ई ट्वेंटी फ्यूल कैपेबल मिल जाती है। यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी इसके टैंक के ऊपर मिल जाएगा। हैंडल बार्स वगैरह यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे नीचे इंजन कॉल भी इसमें दिया गया है। और यहाँ पे पिलियन के लिए जो फुटरेस्ट दिया गया आपको यहाँ पे मेटल के साथ देखने को मिल जाएगा, ओपन चैन मिल जाता है। रियर से इसकी जो टेलियम डिजाइनिंग है वो भी यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं। और वहीं इसके दूसरे साइड देखेंगे तो इसकी जो ग्राफिक्स वगैरह यहाँ पे देख सकते हैं, एन वन सिक्सटी की यहाँ पे बैजिंग दी गई है। तो इस लुक के साथ आपको एन वन सिक्सटी मिल जाती है। लुक वाइज जो आपको बेहतर लगे उसके साथ आप यहाँ पे जा सकते हैं।
और यहाँ पे इंजन पावर की अगर बात करें तो आर टी आर वन सिक्सटी में आपको one fifty nine point seven C C का four stroke air cooled two valve engine मिल जाता है, जो कि sixteen point zero four P S का power eight thousand seven hundred fifty R P M पर thirteen point eight five N M का टॉर्क सेवन थाउजेंड आरपीएम पर जनरेट करती है। फाइव स्पीड यहाँ पे गियर बॉक्स भी दिया गया है। वहीं एन वन सिक्सटी लेंगे तो इसमें आपको one sixty four point eight two C C का single cylinder two valve air cooled इसमें इंजन दिया गया है, जो कि सिक्सटीन पी एस का power eight thousand seven hundred fifty R P M पर fourteen point six five N M का torque six thousand seven hundred fifty R P M पर जनरेट करती है। यहाँ पर भी फाइव स्पीड गियर बॉक्स दिया गया है। दोनों ही लगभग एक सौ साठ सीसी में आती है, लेकिन जो पावर है यहाँ पे आपको pulsar n160 में ज़्यादा बेहतर देखने को मिल जाती है। और इसके अलावा यहाँ पे जो टॉर्क है वो भी बेहतर आपको एन वन सिक्सटी मिल जाएगी। फाइव स्पीड गियर बॉक्स यहाँ पे दोनों में दिया गया है, तो अगर आपको ज़्यादा पावर चाहिए तो ऐसे में आप एन वन सिक्सटी के साथ जा सकते हैं। सस्पेंशन सेटअप की अगर बात करें तो यहाँ पे जो अपाचे है इसके फ्रंट में देखेंगे तो यहाँ पे आपको टेलीस्कोपिक और रियर के side monotube inverted gas filled shock यहाँ पे सस्पेंशन दिया गया। वहीं जो एन वन सिक्सटी है यहाँ पे देखेंगे तो इसमें आपको फ्रंट के side up side down fork और रियर में मोनोशॉक विथ नाइट्रोक्स यहाँ पे सस्पेंशन दिया गया है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो थोड़ी सी बेहतर आपको सस्पेंशन सेटअप मिलेगी यहाँ पे एन वन सिक्सटी मिल जाती है, क्योंकि यहाँ पे यू एस डी फॉक्स सस्पेंशन दिया गया है। वहीं अगर टायर साइज की बात करें तो apache 160 Race एडिशन लेंगे तो यहाँ पे इसके फ्रंट में नाइन्टी बाई नाइन्टी का सेवनटीन इंच के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और यहाँ पे फ्रंट में टू सेवेंटी एम एम का डिस्क ब्रेक मिल जाता है। वहीं इसके रियर में देखेंगे तो वन ट्वेंटी बाई सेवेंटी का सेवेंटीन इंच के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और यहाँ पे रियर के साइड टू हंड्रेड एम एम का डिस्क ब्रेक मिल जाएगा। वहीं दूसरे साइड एन वन सिक्सटी लेते हैं तो इसके फ्रंट में हंड्रेड बाई एटी का सेवेंटीन इंच और रियर में वन थर्टी बाई सेवेंटी का सेवेंटीन इंच के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, जिसके फ्रंट में आपको थ्री हंड्रेड एम एम का डिस्क ब्रेक और रियर में टू थर्टी एम एम का डिस्क ब्रेक लगा हुआ है। तो टायर साइज़ यहाँ पे थोड़े से चौड़े एन वन सिक्सटी मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पे फीचर्स की बात करें कौन कौन से आपको फीचर्स मिल जाएंगे, तो अगर आप T V S Apache one sixty race edition लेंगे तो यहाँ पे केवल सिंगल चैनल का ए बी एस दिया गया है, लेकिन जो एन वन सिक्सटी है ये डुअल चैनल ए बी एस के साथ आती है। अपाचे वन सिक्सटी में fully L E D headlamp setup मिल जाएगा, एल ई डी डी आर एस दिया गया है। वहीं अगर आप एन वन सिक्सटी लेते हैं तो इसमें भी आपको एल ई डी हेडलैम्प के साथ यहाँ पे डी आर एस देखने को मिल जाती है। अपाचे वन सिक्सटी में आप देखेंगे तो यहाँ पे फुली डिजिटल डिस्प्ले मिल जाता है, जो कि स्मार्ट एक्स कनेक्ट के साथ आती है। इसके अलावा इसमें वॉइस असिस्ट का फीचर दिया गया है। इसके डिस्प्ले में आपको turn by turn navigation, call S M S alert, gear position indicator सारी जानकारी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। लैप टाइमर भी दिया गया है। वहीं अगर आप दूसरी साइड एन वन सिक्सटी लेते हैं तो इसमें भी आपको फुली डिजिटल डिस्प्ले मिल जाएगा, जो कि कनेक्टिविटी फीचर के साथ आती है। और यहाँ पे भी गियर पोजीशन इंडिकेटर दिया गया है और इसमें भी टर्न बाय टर्न नेविगेशन अब मिल जाता है और भी जितने भी जरूरत की इन्फॉर्मेशन है वो सारी देखने को मिल जाएगी। कॉल एस एम एस अलर्ट की जानकारी भी देखने को मिल जाती है। अपाचे वन सिक्सटी लेंगे तो यहाँ पे आपको तीन राइडिंग मोड मिल जाता है, जिसमें आपको रेन, अर्बन और स्पोर्ट मिल जाएगा। वहीं अगर आप एन वन सिक्सटी लेंगे तो यहाँ पे भी आपको इसमें तीन ए बी एस मोड दिया गया है। अपाचे वन सिक्सटी में आप देखेंगे तो जी टी डी यानी कि ग्लाइड थ्रू टेक्नोलॉजी मिल जाती है। और वहीं जो N one sixty है, इसमें U S B charging socket दिया गया है जहाँ से स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको U S B charging socket Apache में देखने को नहीं मिलेगी। बाकी यहाँ पे स्विचेस की बात करें तो अपाचे का स्विच देख सकते हैं, passing switch, headlamp, high beam, eye switch जिससे कि डिस्प्ले कंट्रोल कर सकते हैं, इंडिकेटर स्विच और यहाँ पे नीचे हॉर्न की स्विच दी गई है। वहीं इसके दूसरी साइड देखेंगे तो इसमें आपको इंजन की स्विच, मोड का स्विच और आपको स्टार्ट का बटन मिल जाता है। वहीं दूसरी साइड एन वन सिक्सटी देखते हैं तो यहाँ पे इसके जो स्विचेस हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें आपको headlamp, high beam, passing switch एक ही दिया गया है। यहाँ पे आपको टॉगल बटन मिल जाता है जिससे कि आप डिस्प्ले कंट्रोल कर सकते हैं। इंडिकेटर का स्विच नीचे दिया गया है। तो यहाँ पे ओवरऑल फीचर्स की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको दोनों में कुछ ऐसे फीचर हैं जो कि आपको अपाचे मिलता है, एन वन सिक्सटी में मिलेगा। कुछ ऐसे फीचर हैं जो कि आपको एन वन सिक्सटी मिल जाएगा जो कि अपाचे में नहीं दी गई, जैसे कि यूएसबी चार्जिंग सॉकेट आपको अपाचे में देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा यहाँ पे माइलेज की अगर बात करिए तो यहाँ पे जो अपाचे वन सिक्सटी है इसमें आपको लगभग फोर्टी फाइव से फिफ्टी के एम पी एल तक माइलेज मिल जाती है। एन वन सिक्सटी में भी आपको यहाँ पे फोर्टी फाइव से फिफ्टी के एम पी एल तक माइलेज मिल जाएगी क्योंकि एक सौ साठ सी सी में आती है। आप डिपेंड करता है कि आप कैसे यूज़ भी करते हैं तो माइलेज वहाँ पे थोड़ा सा इफेक्ट हो सकती है। डायमेंशंस की बात करिए तो जो अपाचे 160 आती है टू वी मॉडल, यहाँ पे जो इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है 180 एम एम है, सीट हाइट 790 एम एम है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी 12 लीटर दी गई है और जो इसका वेट है वो आपको 138 केजी तक देखने को मिल जाएगी। वहीं जो एन वन सिक्सटी इसकी ग्राउंड क्लियरेंस 165 एम है, सीट हाइट 795 एम है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी 14 लीटर दी गई है और जो इसका वेट है 152 केजी तक है। तो यहाँ पे जो बेहतर ग्राउंड क्लियरेंस है अपाचे में दी गई है और यहाँ पे सीट की हाइट अपाचे की थोड़ी सी कम है और यहाँ पे जो हल्की है वो भी आपको अपाचे देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे मेन बात आती है कौन सा आपके बजट रेंज के अंदर आ सकती है, दोनों के प्राइस में कितना डिफरेंस है। तो अपाचे वन सिक्सटी टू भी लेते हैं तो इसकी जो एक्स रोम उत्तर प्रदेश प्राइस है रेस एडिशन के साथ one lakh thirty thousand six hundred twenty यानी कि एक लाख तीस हज़ार छः सौ बीस रुपये तक है, जिसकी On Road Price one lakh fifty seven thousand six hundred sixty four यानी कि एक लाख सत्तावन हज़ार छः सौ चौंसठ रुपये के आसपास चली जाएगी। वहीं दूसरी साइड अगर आप एन वन सिक्सटी लेते हैं जो U S D fork suspension के साथ आती है, इसकी जो एक्सम प्राइस है उत्तर प्रदेश में one lakh forty two thousand seventy यानी कि एक लाख बयालीस सौ सत्तर रुपये तक है, जिसकी On Road Price one lakh sixty nine thousand three hundred यानी कि एक लाख उनहत्तर हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास चली जाती है। तो यहाँ पे प्राइस में अगर आप डिफरेंस देखते हैं इन दोनों वेरिएंट में तो कहीं ना कहीं आपको अपाचे जो रेस एडिशन आती है एन वन सिक्सटी के U S D fork suspension वाले वेरिएंट से लगभग आपको दस हज़ार कम प्राइस में मिल जाएगी। तो अगर आप अपने दस हज़ार बचाना चाहते हैं तो अपाचे के साथ जा सकते हैं रेस एडिशन में। अगर आपको U S D fork suspension चाहिए और pulsar की एन वन सिक्सटी चाहिए तो आप इसके साथ भी जा सकते हैं दस हज़ार एक्स्ट्रा देकर। तो जितने भी डिफरेंस था मैंने आपको यहाँ पे इस वीडियो में बता दिया है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और इस फेस्टिवल सीजन कुछ ना कुछ ऑफर्स चलते रहते हैं, तो लेटेस्ट जो ऑफर है वो अपने नज़दीकी शोरूम पे जाके पता कर सकते हैं। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you friends, thanks for watching.